सत्च श्रियकाल, साहितक सत्च चैनल दे आप जीदा स्वागत, मैं हां हर्मीत कौर, आज दी क्लास वे चसी बाबा फरीद जी दे, ही कुछ होर श्लोक हां जिनना दी प्रसंग सहत व्याख्या करन जा रहे हां बुढ़ा होवा सेख फरीद कमबन लगी दे, बाबा फरीद ने इस श्लोक दे वेचे बुढ़ापे दे जीवन नू या बुढ़ापे दी अस्थिती नू या बुढ़ापे दे वेचे मनुखी मान दे पावा नू ब्यान कर दे हूँ या लिखिया है कि बुढ़ा होवा सेख फरीद पाव हे मनुख्र क्योंकि फरीद ने जिन्नेवी श्लोग लिखे हनो आपे नू स्वै चिंतन कर दे हूँ या आतम अवलोकन कर दे हूँ या आतम नू संबोधित कर दे हूँ या लिखे हन कि बुढ़ापा आ गया है बुढ़ापे दे विच जो है शरीर निताना हो गया है कमजोर हो गया है इनना जो निताना हो गया है कि इसते वस नहीं रहा और अपनी समरथा अनुसार अपने काज सवारंदी भी हिम्मत नहीं रही बुढ़ापे करके कमजोरी करके शरीर कम रहा दूजे शब्दा विच एवी क्या जा सकता है कि बुढ़ापे दी अवस्था दे विच मनुख नू जो है अपनी मौत जो नेड़े दिखाई देंदी है तो मौत तो डर रहा है डर क्यों रहा है डरेगा ओही मनुख जिसने जीवन दे विच कोई गुणा कीते हैं जिसने कोई चंगा करम ने कीता वो कुदरती गल है डरेगा जिस मनुख ने जीवन दे विच आपने फरजानों ने भाया है अपने जिम्मेदारियानों सोच बूच दे नाल ने भाया है चंगे करम कीते हैं किसे दा मन्दा सोच या नहीं किसे दा बुरा चित्वया नहीं जे हां मनुख जो है मौत नो मी खुशी-खुशी परवान करदा है पर जिस मनुक ने जिंदगी दे विच गुनाहा दे पलडे पारी रखे हन वो मनुक जो है अंत विले कंबदा है उसती अंतर आत्मा जड़ी है वो डोल जाती है कवी कह रहा है कि बुद्धा हुआ शेख फरीद कंबन लग गई है जे सौ वर्या जीवना पीत अनोसी के पाव इस संसार दे पामे ते नहों है मौफ किन्नी वी लंभी उमर जीवना मेर जाता आखिर ता Inte स्रीर जो है मिट्टी दी टेड़ी है इसने मिट्टी दा रोप बन ही जाना सी पाव मनुखा दे जो है वो नाश्वान है जीवन अते मौध दो निश्चित बिंदु हन जीवन दे जीवन तो बाद जो है मौध भी हर हीले आउनी ही आउनी है इस मनुख नू इसलिए पामेतन नू किन्ना मी लम्मा जीवन जीवन ज सचाई है जो तरी जिन्दगी दे विच हर हीले आउनी ही आउनी है फरीदा बार पराया बैसना साई मुझे ना दे बाबा फरीदी कहरे ने कि बार पराया बैसना पाप गुलामी पर्या जीवन पर अधीन जीवन मुथाची पर्या जीवन जिस जीवन दे विच मनुख जो ह दूसरियां दे कहे अनुसार या दूसरियां दे हुकम अनुसार उसनों करम करना पैंदा है या विचरना पैंदा है चलना पैंदा है बबाफरीज जी कहा रहे ने कि हे कुद्रत हे कादर हे परमात्मा हे साई एस रिष्टी दे मालक हे कंड कंड दे विच व्यापत परमात्मा मेंनु अजेहा वक्त ना वधाई, मेंनु अजेहा जीवन ना देमी, या अजेही पाल अजेही कडी मेरी जिन्दगी विच ना आवे, जद मेनु दूसरी आजी मुथा जी दे विच जो है अपना वक्त लंगोणा पवे, वक्त कटना पवे, अजे हाँ पर अधीन होके विच्रन्दा समा जो है मेरी जिंदगी दे विच्छ ना ले आई ये तो मैं में रक्षी जियो शरीरा ले तो जेकर अजे है पर जिंदगी दे विच्छ आउने ही हन तो गुजारिश है बेंती है एक विंती है जोदड़ी है कि एस वक्त नालों ना चंगा है तो मैंनो जो है इस संसार्तों पाप मौज जो है मेरी जिंदगी दे विच्छ आजावे मैं इस संसार्त रुखसत कर जावा ओ मंजूर है पर गुलामी पर्याज जीवन जूना जो है ओ मंजूर नहीं है यहे प्रमात्ना मेरी जिन्दगी देविच अजेहा वक्त लियाई ही ना जद मैंनू परवस होके परधीन होके जुना पवे फरीदा इकना आटा अगला इकना नाही लॉन बबा फरीद जी क्यारे ने कि संसार दे उत्ते इकना पाव कुछ लोग ना अजेहे हन जिन्दे कोल आटा अगला पाव खान पीन दे हर तरह जो पदार्थ हन बहुत ज़ादे हन बहुत ज़ादा मात्रा दे विच अगला ना वर्तमान दी जिन्ता है ना पवेखिधी जिन्ता है इकना नाही लॉन ते कुछ अजेह हन जिनना दे कोल पाव खान दे नाल जो है लौन पाव पदार्थ पाव लून तक भी उनना दे कोल मजूद नहीं है जिस नाल जो है अपने खुराक अपने पेट दी पोखनों में डाउन दे लई ओ अपने अंदर पेज सकन पाव ओ एनने गरीबी पर्याजीवन वतीत कर रहे हैं जिनना दे कोल हाल दी कड़ी खान लेगी कुछ नहीं है ते कुछ अजे है हैं जिनना दे कोल इनना तानपदार्थ हैं कि उनना अगले पड़ादा भी पविखदा भी कोई फिगर फाका ही नहीं है अग्गे गए से इसे तना दा खुछ हाल रहेगा नहीं अग्गे गए पाव पविखदे विच पता चलेगा कि जापशन पाव ए परक्र किसतना हुएगी कि अगले जीवन दे विच जो देविच जिंदगी गुजार देहनं कि जदुह क्योंकि इन्सान दुख देविच हुंदा है, गरीबी देविच हुंदा है अर्वियू स्तीति देविच व गुरमख हो जावदा है व रब्बी रजानू पुद्रत झी रजानू मन दा है ते आउन वाले समय देविच जो है दरगा देविच फैसला होवेगा कि जिन्ना ने एथे गरीबी मानी है ओ अगे खुशियां प्राप्त कर देहां या जिन्ना ने एथे एशो इश्रत परीजिंदगी बतीत कीती है ओ ना नुगे क्योंकि जदो एशो इश्रत जे साधन मनु तो बेमुख हो जान्दा है ता ओ विशे विकारां देविच उल्ज जान्दा है इसलए बाबा फ्रेज जी कहारे ने कि जिडे एश वेले अपने आपनों तनाड समय देने जिन्ना दे कोल हर तरां दे दुनियावी सुख आराम माजूद ने पविखविचला जीवन जो है उन्ना दा चंगा होएगा या जिन्ना ने ऐस मिले गरीबी दावे देविच भी रब तो मुनकर नहीं होए पावजड़े कुदरत नूं मान देने उन्ना नूं अग्ये जाके कि हो जहा फाल मिलेगा यह ता बक्त दसेगा अग्ये गए से जापसन चोटा थासी काउन यह अ पासली जो जिन्दगी दे हकदार कौन बन दे हन ओ लोग जिन्ना ने इस जीवन दे विच फक्कर पुने जिनाल जीवन बतीत कीता है पर इस दे बावजूद भी और रबतों बेमुख नहीं होए ते दुझे बासे ओ हन जिन्ना दे को सब कुछ होन दे बावजूद भी और र माडियां उसारेंदे भी कए कूडा सोधा कर गए गौरी आये बावजूद भी और फ्रीज जी कह रहे ने कि हे मनुख तो तान दावलत इकठी करके इस दुनिया दे उत्ते बड़े आलिशान महल कोठे मंडप माडियां बनावन दे वे जो रुज्या होया है एस तरह मैसू इस संसार तो रुक्सत कर जाना है इसलिए बाबा फ्रीज जी कह रहे ने कि जिन्ना ने महल माडियां उसारे हन वो भी इस संसार ते नहीं रहे ते पाब जो तू अतीतवल चाती मारे जद इनू पता चल जावेगा कि इस दुनिया ते राज करन वाले बड़े बड़े जो है आपने मनुखा तरम नो नहीं निभाया चंगे करम नी का कीते कूड़ा सोधा पाव तूठते सोधे नने इस दुनिया ते कीते गए हन इसलिए तैनू उन्हा तो सिख्या लेनी चाहिए दी है कि जिन्ना ने इस संसार ते कूड करम कमाये हन तूठते सोधे बाजियां कीते हन उनने जो है जोवी इस दुनिया ते कमाया है कूड़दे टेर लाए हन कूड़दे वपार कीते हन उन्हा अंत वेले नाल नहीं निभने आखिर मों हर मनुखने जो है गौड दे विच पाव कबरा दे विच समाज आना है पाव मौध मों प्राब्त हो जाना है